हेलो नमस्कार, वंदे मातरम स्टूडेंट। आज मैं आपके सामने ये क्वेश्चन लेकर आया हूं और ये क्वेश्चन देखिए 2020 का क्वेश्चन है। 2020 में ये क्वेश्चन पूछा गया है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आज हम मैं आपको ऐसा तरीका बताऊंगा कि आपके एकदम माइंड में बैठ जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं और ज़्यादा समय आपका लेंगे नहीं। तो यहाँ पर स्टूडेंट सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, सोल्यूशन। क्या लिखेंगे, सोल्यूशन। स्टूडेंट क्या लिखा है इसमें पहले ये पढ़ लीजिए। If A and B are independent event, A और बी इंडिपेंडेंट इवेंट है। अब आप यहां पर समझिए, इफ पहले जो लिखा है उसी को हम कर रहे हैं। If A and and B are क्या है, इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट, ठीक है, इंडिपेंडेंट इवेंट। अगर ये स्टूडेंट इंडिपेंडेंट इवेंट है तो इसका मतलब है कि कहीं पर अगर हमको मिल जाए क्या, पी ए इंटरसेक्शन बी, तो हम वहां पर लिख सकते हैं स्टूडेंट क्या, P A into P B लिख सकता हूं, कोई समस्या नहीं है। ये चीज आप पहली बात समझ लो। आगे क्या पूछ रहा है, prove that the probability of happening of at least one of A and B is one minus P A dash into P B dash, ये बताना है। मतलब एटलीस्ट वन ऑफ किसके, ए आर बी अकर्स, ये यहां पर बताना है कि इसके बराबर होगा। तो यहां पर स्टूडेंट हम कुछ नहीं करेंगे, एकदम सीधा सा आपको बताएंगे। यहां पर आप लिखोगे क्या लिखोगे, इसलिए probability at least, at least one of, क्या लिखोगे, वन ऑफ ए आर यहां पर बी लिखोगे, ठीक है ना, अकर, ठीक, अकर ए और बी में से। तो स्टूडेंट आपको जैसा कि जानकारी है ये किसके बराबर होता है, पी ए यूनियन बी के बराबर होता है। भाई at least one of A or B occur. तो एक चीज यहां पर आपको हमने पहले ही बता रखा हूं, ए या बी में से कम से कम एक, ठीक है। तो यहां के लिए क्या होता है, इसके लिए हमको यूनियन निकालना पड़ता है। ये चीज अपने माइंड में रख लीजिए। At least one, one of them, जैसे दो रहे तो वन ऑफ देम, ठीक। तो ये आपको फार्मूला लगाना रहेगा एट लीस्ट के लिए, ये याद रख लीजिए। जैसे आपसे पूछे ए हो, मतलब जैसे दो लोग हैं, ठीक है, तो वन ऑफ देम, जैसे कहते हैं एट लीस्ट वन, तो एट लीस्ट वन अगर बोलें तो आपको मतलब समझ जाना है कि वहां पर ए यूनियन बी लग जाएगा। ये चीज आपको ध्यान देना है। एक चीज यहां पर ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट, हम जानते हैं इसका फार्मूला क्या होता है। इसका फार्मूला होता है पी ए, क्या होता है, पी ए प्लस क्या होता है, पी बी, फिर क्या होता है student, minus P A intersection B, ये फार्मूला होता है स्टूडेंट, ठीक है ना। अब स्टूडेंट इसके बाद आप समझिएगा यहां पर, ठीक है, इसका फार्मूला होता है नहीं होता है, हाँ नहीं बोलो, अच्छा ठीक होता है। अब आपने कहा कि हाँ होगा तो चलिए कोई बात नहीं। तो यहां पर देखिए मैंने पी ए लिख दिया, प्लस यहां पर लिखा है पी बी भी, इसको भी मैंने लिख दिया।
और जैसा कि मैंने बताया कि यहाँ पर लिखा गया ए इंटरसेक्शन बी, और यहाँ पर लिखा हमने पहले क्या कि ए और बी आर इंडिपेंडेंट इवेंट है। ए और बी क्या है? इंडिपेंडेंट इवेंट है। इसका मतलब है कि ए इंटरसेक्शन बी की जगह पे आप क्या लिख सकते हो, पी ए, और यहाँ पर क्या लिख सकते हो, P A into P B लिख सकते हो। तो देखिए मैंने वही चीज लिख दिया जो चीज आपने कहा। अब स्टूडेंट यहां पर ध्यान दीजिएगा, इस चीज को आप क्या लिख सकते हो, P A dash, P A को क्या लिख सकते हो, आप चाहो तो लिख दो one minus P A बा पी ए डैश लिख सकते हो, लिख सकते हो ना। पी ए को क्या लिख सकते हो, one minus P A dash लिख सकते हैं। चलिए स्टूडेंट आगे यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, इन दोनों में, इन दोनों की अगर बात करें तो इन दोनों में कुछ कॉमन दिख रहा है, पी बी कॉमन दिख रहा है स्टूडेंट। तो यहाँ पर मैंने पी बी कॉमन ले लिया। जब स्टूडेंट मैं पी बी कॉमन ले लूँगा तो अंदर देखिए क्या बचेगा, अंदर क्या बचेगा, यहाँ पर तो पी बी जब कॉमन ले लियो तो एक बचेगा, और यहाँ पर क्या बचा स्टूडेंट, पी ए बच गया, ये बच गया। तो चलिए यहां तक समझ में आ गया आपको। अब स्टूडेंट हम लोग करेंगे क्या, कुछ नहीं, बस one minus P A dash तो आई है यहां पर। स्टूडेंट यहां पर देखिए ये किसकी वैल्यू है भाई, यहां पर ध्यान दीजिए ये किसकी वैल्यू है, वन माइनस पी ए। तो भैया आपकी ये वैल्यू हो जाएगी पी ए डैश की वैल्यू है, आपको जैसा कि जानकारी है। देखिए पी ए लिखा है तो अगर आप इसको जो है वन से सब्ट्रैक्ट करोगे तो यहाँ डैश लग जाएगा, और अगर वन में से ये पी ए सब्ट्रैक्ट हुआ है तो फिर ये पी ए डैश की वैल्यू हो जाएगा। अब स्टूडेंट एक काम करते हैं, यहाँ पर इन दोनों में देखिए ये चीज़ कॉमन दिख रहा है, ये चीज़ कॉमन दिख रहा है, तो हम क्या करेंगे, या कम समझ में आ रहा हो तो आप यहाँ पर चाहो तो आप यहाँ पर कॉमन ले लो। क्या कॉमन ले लोगे, माइनस। जैसे माइनस क्या कॉमन ले, माइनस पी ए कॉमन ले लीजिए, पी ए डैश कॉमन ले लीजिए स्टूडेंट, ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो माइनस पी ए डैश जब कॉमन लोगे आप तो यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा, ये जब कॉमन ले लिया तो देखिए माइनस बी और ये पी ए कॉमन ले लिया तो यहाँ पर वन बचा, और जब आपने इसको कॉमन लिया है माइनस सहित तो प्लस माइनस क्या हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा, और यहाँ पर क्या बच गया आपका, आपका यहाँ पर बच जाएगा पी बी बच जाएगा। क्या बच जाएगा, पी बी बच जाएगा। बोलो समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है। अब स्टूडेंट देखिए यहाँ पर क्या हो गया, वन लिखा हुआ है, यहाँ पर देखिए पी ए डैश लिखा है, और student one minus P B की वैल्यू क्या होती है, पी बी डैश होती है। और स्टूडेंट यही हमको क्या करना था, प्रूव करना था, और ये सवाल इतनी आसानी से लग गया, इसमें कहीं पर भी आपको माइंड नहीं लगाना पड़ा, इतनी बेहतरीन तरीके से मैं समझा रहा हूं। अगर आपको समझ में आ रहा है तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिए और दोस्तों में इसे अवश्य भेजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसका प्रॉफिट मिल सके। देखिए स्टूडेंट मैं आपको बता देता हूं, अगर किसी भी चीज़ की Probability, जैसे यहां पर ध्यान दीजिएगा, इतने में मैं लिख देता हूं, अगर कहीं पर भी जैसे लिखा है कि जैसे Probability किसी की पी है और आप चाहो तो इसी पी को चाहो तो अगर वन से सब्ट्रैक्ट कर दोगे तो पी मतलब ये पी जो है किसके बराबर होगा, वन माइनस इसके बराबर होगा, क्योंकि पी का मतलब Probability होने की प्रायिकता है, मतलब होने की प्रायिकता, और पी, पी के ऊपर डैश लग गया तो ना होने की प्रायिकता। तो आपको कहानी पता है कि होना ना होना अगर दोनों जोड़ दे तो एक के बराबर हो जाता है, होना ना होना जोड़ दिया जाए स्टूडेंट तो एक के बराबर हो जाता है, ठीक है। या आपको ना समझ में आ रहा तो इधर समझो फिर से एक बार, देखिए होने की प्रायिकता पी है, ना होने की डैश, ये तो आपको पता होगा। होना ना होना अगर दोनों को जोड़ दो तो एक के बराबर हो जाता है। अगर स्टूडेंट यहां से पी की वैल्यू निकाला जाए तो वन माइनस पी, देखिए पी, पी डैश हो जाएगा वन माइनस पी डैश, और अगर इसकी ना होने की प्रायिकता निकाला जाए तो वन माइनस पी हो जाता है। तो मतलब कहने का मतलब वही है, यहाँ पर, यहाँ पर देखिए ये लिखा था स्टूडेंट, तो इस चीज़ को आपने क्या लिख दिया, देखिए पी ए लिखा था, तो वन में से घटा देंगे तो ये ना होने की हो जाएगी, ठीक है, ये वाली ना होने वाली है, ठीक। अब आगे यहाँ पर देखिए स्टूडेंट, तो यहाँ पर देखिए होना अगर इसमें से घटा दिए तो ये देखो ना होना हो गया। तो ये चीज़ आपको एकदम अच्छे से तैयार होनी चाहिए स्टूडेंट। अगर आपको अच्छे समझ में आ रहा हो तो चैनल पे जो है चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और दोस्तों के अवश्य भेजें और बताएं कि ये वीडियो आपको कैसा लगा, ताकि अगली वीडियो इससे भी धांसू बनाएंगे, आपको और अच्छे से समझ में आएगा। ये समझ में तो आ ही रहा होगा, ठीक है। तो अब नेक्स्ट वीडियो में आपसे मुलाकात होगी, धन्यवाद।